Hello friends, I am Sumitra and welcome to TET Manthan. तो डिस्कस करेंगे आज EVs के जो आपके Ncert के नोट्स थे। एक वीडियो में ऑलरेडी हम लोग कुछ 47 स्लाइड्स में ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं इसको, और आज बाकी बचे हुए सारे पॉइंट्स अगर सब कुछ ठीक रहा तो इस वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। ठीक रहा मतलब कि अगर बच्चे सोए हुए हैं, अगर वो नहीं उठे जल्दी तो हम लोग आज इसको कंप्लीट कर लेंगे, अदरवाइज़ एक और बनानी पड़ेगी, है ना। तो थ्री वीडियोज़ में ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। बाकी कोशिश मेरी यही है कि आज ये कंप्लीट हो जाए, ठीक है। बट भाई आप लोगों से एक शिकायत है, आप लोग वीडियो शेयर नहीं करते हो, तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें वीडियो को, ताकि आपके साथ साथ बाकी सबको भी बेनिफिट मिल सके, ठीक है। स्टार्ट कर लेते हैं फटाफट से। आज हम अपना फर्स्ट टॉपिक करेंगे लेह लद्दाख के बारे में। बहुत पूछा जाता है इसके बारे में। लेह लद्दाख क्या है? Ladakh is a cold desert. सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि कोल्ड डेजर्ट जो है वो किसको कहते हैं, तो आपका किसको कहते हैं? लद्दाख को कहते हैं, ठीक है। Ladakh gets very little rainfall. Ladakh के बारे में सारी स्टेटमेंट्स याद रखनी है अपने को कि बहुत कम रेनफॉल होता है, बहुत ऊंचा सूखा और आपका समतल प्लेस है, ड्राई फ्लैट प्लेस है आपका। Here there are high snow capped mountains, यानी कि बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ हैं, और बहुत ज़्यादा ठंड की वजह से, फ्लैट ग्राउंड्स की वजह से क्या है यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्लांट्स नहीं है, ट्रीज़ जो है वहाँ पर उगाए नहीं जा सकते हैं। ये एक रीज़न है वहाँ पर ट्री नहीं होने का, ठीक है। आप याद रखेंगे बहुत ज़्यादा ठंड होने की वजह से, ठीक है, बहुत ज़्यादा बर्फ़ होने की वजह से। ड्यूरिंग समर्स, समर्स में लोग वहाँ पर क्या करते हैं, जैसे कि आपकी लाल मिर्च हो गई, रेड चिली, ऑरेंज पंपकिन हो गया आपका, जैसे कद्दू हो गया, ठीक है, गोल्डन येलो कॉर्न और मैनी मोर वेजिटेबल्स को और फ्रूट्स को क्या करते हैं विंटर्स के लिए सुखा करके रख लेते हैं, क्योंकि विंटर्स में जो चीज़ें अवेलेबल नहीं होती उनके उनको क्या करते हैं वो समर्स में सुखा करके रख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ आपका क्वेश्चन ये बनता है कि रेड चिली हो गया, पंपकिन हो गया, गोल्डन येलो कॉर्न हो गया, ये सारी क्या है आपकी लद्दाख की क्या है सब्जियां हैं या फिर आपके फ्रूट्स हैं जिनको सुखा के रखा जाता है। लद्दाख में झूले झूले का मतलब क्या होता है? वेलकम वेलकम होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सारे लद्दाख के बारे में, ज़रूर आपका क्वेश्चन बनता है यहाँ से। Houses of Ladakh, most most important point, ठीक है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट कहूँगी मैं इसको। हाउसेज ऑफ लद्दाख दो फ्लोर के हाउसेज होते हैं, ठीक है, टू फ्लोर्स होते हैं, याद रखेंगे। किस चीज़ के बने होते हैं? स्टोन्स के बने होते हैं। Houses are made of stones which are kept one over the other. Stones को एक दूसरे के ऊपर रख के बनाया जाता है। वॉल्स को किससे कोट किया जाता है? मड से और लाइम से, यानी कि जो आपका सीमेंट और जो चूना और जो होती है ना मिट्टी होती है, चूना और मिट्टी से उसको कोट किया जाता है थिक लेयर से। ग्राउंड फ्लोर आपका एनिमल्स के लिए होता है और कुछ नेसेसरी चीज़ों को स्टोर करने के लिए होता है। People live in on first floor. First floor पे क्या रहते हैं? लोग रहते हैं, और ग्राउंड फ्लोर पे एनिमल्स को रखते हैं। Ground floor have do not have windows. Ground floor पे कोई खिड़की नहीं होती है, याद रखेंगे सारी स्टेटमेंट। टू फ्लोर हाउसेज होता है, फर्स्ट फ्लोर पे ठीक है, फर्स्ट फ्लोर पे लोग रहते हैं, ग्राउंड फ्लोर पे एनिमल्स को रखते हैं, ग्राउंड फ्लोर पे कोई खिड़की नहीं होती है, मड और लाइम से कोटिंग होती है, ठीक है।
नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से क्या पॉइंट है। Thick tree trunk were use to make roof strong. जो थिक जो ट्री की ट्रंक होती है ना, यानी कि जो आपका तना होता है पेड़ का मोटा तना, उससे आपकी क्या है छतें बनाई जाती हैं। In intense cold people can shift to the ground floor. Ground floor पे लोग क्या करते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं। अगर बहुत ज़्यादा सर्दी होती है तो क्यों शिफ्ट होते हैं, क्योंकि वहाँ पे कोई विंडो नहीं होती है और वहाँ पे ठंड कम रहती है। Roof is the most important part of their houses. Ladakh के हाउसेज की रूफ हमेशा क्या होगी, रूफ क्या होगी, फ्लैट होगी। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये उनके हाउसेज का, जहाँ पे वो बहुत सारी चीज़ें सुखाते हैं, ठीक है। तो कभी भी आ जाए कि आपके लद्दाख के हाउसेज की जो रूफ है वो ऐसे स्लैंटिंग होगी या ढलवा है, तो बिल्कुल वो ऑप्शन आपका नहीं होगा लद्दाख के घरों के बारे में, ठीक है। फ्लैट रहेगी रूफ हमेशा। Roof is the most important part है, ठीक है। Vegetables and fruits are kept for drying on the roof of the houses. The thick wall of wooden floor, एक चीज़ और है, थिक वॉल होती है और फ्लोर किस चीज़ के होते हैं, लकड़ी के बने फ्लोर होते हैं। वुडन की ही सीलिंग होती है, वुडन के ही फ्लोर होते हैं। प्रोटेक्ट करते हैं लद्दाख के घरों में जो लद्दाख के लोग होते हैं उनको कोल्ड से प्रोटेक्ट करते हैं। याद रखेंगे आप, वुडन फ्लोर वुडन सीलिंग होती है, ठीक है, लद्दाख के हाउसेस के बारे में। नेक्स्ट देख लेते हैं the distance between Mumbai and Delhi. आपका एनसीईआरटी में 1400 किलोमीटर का डिस्टेंस दिया हुआ है मुंबई और दिल्ली के बीच का, ठीक है। मनाली कहाँ पर है आपका, हिमाचल प्रदेश में है। पीपल जो है वो हीली एरिया में किस चीज़ के, नायलॉन के टेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। अगर पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए, आपके लद्दाख के घर होते हैं इस तरीके से, ऊपर वाला हिस्सा रहता है, नीचे वाले हिस्से में कोई खिड़की नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं चंगथांग आपका। चंगथांग क्या है, this place is at high height of almost 5000 metre, 5000 metre की ऊंचाई पर आपका जो जगह है चंगथांग है। इट इज़ सो हाई, बहुत ज़्यादा हाई है, जिस वजह से वहाँ पर क्या होता है, नॉर्मली वहाँ पर सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। People had a headache and felt weak, लोगों को क्या होता है, सर दर्द हो जाता है वहाँ पर और वीक फील करते हैं ऊपर चढ़ने में लोग, ठीक है। No petrol pump and no mechanics, ठीक है, पेट्रोल पंप्स और मैकेनिक भी वहाँ पर नहीं मिलते हैं। चंगथांग की बात हो रही है। उसके बाद आती है एक चंगप्पा ट्राइब बारे में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो याद रखने वाली हैं। चंगप्पा ट्राइब जो होती हैं वो क्या होते हैं, उसका मतलब उसके जो ट्राइब है उसके अंदर में 5000 लोग होते हैं, सिर्फ 5000 पीपल होते हैं, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, they are always on the move with their goats and sheeps, ठीक है। वो क्या करते हैं, अपनी भेड़ बकरियों के साथ में हमेशा यहाँ से वहाँ घूमते रहते हैं, जो आपकी ये ट्राइब है। चंगप्पा की जो बकरियाँ होती है वो उनको बहुत हायर और कोल्डर, यानी कि बहुत ऊंची जगह पर और बहुत ठंडी जगह पर रखते हैं, ताकि उनका जो फर है, जो उनके हेयर्स हैं, वो ज़्यादा क्या हो सके, सॉफ्ट हो सके। The tent of Changappas are called rebo. अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि रेबो क्या है, तो चंगप्पा जो एक ट्राइब है उसके टेंट्स को रेबो कहा जाता है। In language of Changappa, Changappa की लैंग्वेज में चंगथांग जो मतलब है ना, जो हमने अभी पीछे पढ़ा था चंगथांग, उसका मतलब ही होता है place where very few people live, जहाँ पर कि बहुत कम लोग रहते हैं उस जगह को चंगथांग कहा जाता है, ठीक है। ये स्टेटमेंट से ही क्वेश्चन बनता है आपका एनसीईआरटी का इसमें, ठीक है। अब देखते हैं पश्मीना शॉल के बारे में। इसमें हम देखते हैं बहुत सारी चीज़ें वैसे तो, बट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ये सिक्स स्वेटर्स के बराबर आपकी वार्म होती है और इसको 250 आवर्स लगते हैं बनने में, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमेशा पूछ लिया जाता है, एक शॉल जो होती है आपकी, ये आपकी सिक्स स्वेटर्स के बराबर होती है और 250 घंटे लगते हैं इसको बनने में। ठीक है, इसको बनाने में, वीव करने में, गूंथने में 250 घंटे लगते हैं। ये पश्मीना शॉल जो होती है, जिन बकरियों से ली जाती है उनको 5000 मीटर की ऊंचाई पर रखा जाता है। जैसा कि अभी हमने पीछे पढ़ा था, जहाँ का तापमान जो है वो ज़ीरो डिग्री से भी कम चला जाता है कभी-कभी। ठीक है, और इनका जो एक, इन बकरियों का जो एक हेयर होता है ना, वो ह्यूमन हेयर्स, अगर सिक्स हेयर्स जो होंगे ह्यूमन हेयर्स के, ठीक है, वो मिलाकर जितना थिक होता है ना उतना इनका वन हेयर जो होगा, वन हेयर ऑफ your, इनके सिक्स हेयर्स को मिला करके ह्यूमन एक हेयर बनता है। मतलब कितना ज़्यादा पतला होगा आप सोच सकते हैं, है ना। तो ये वाली बात है यहाँ पे पश्मीना शॉल के बारे में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी। इसको मशीनों से और इसको मशीनों से वीव नहीं किया जा सकता, इसको इसको क्या किया जाता है, हमेशा हाथ से ही बुना जाता है क्योंकि बहुत ही पतली बुनाई होती है इसकी। तो ये कुछ स्टेटमेंट्स है जो आपको पश्मीना शॉल के बारे में याद रखनी है। ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिक्स स्वेटर्स के बराबर है तो बहुत मोटी शॉल होती है, बहुत पतली होती है लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या होता है, लेखा क्या होता है। अब देखेंगे हम लेखा क्या होता है, place to keep sheep and goat, जहाँ पर अपनी भेड़ बकरियों को रखते हैं ये लोग, उसको हम कहते हैं लेखा। उसके बाद बात करते हैं हाउसेज ऑफ श्रीनगर। श्रीनगर में आपकी हाउस बोट्स होती हैं, small house boat built over a boat. ठीक है, स्मॉल हाउसेज जो होते हैं आपके वो बोट पर बनाए जाते हैं और उनकी अगर देखा जाए तो 80 फीट की आपकी जो वो इतने लंबे होते हैं और एट टू नाइन फीट उनकी जो चौड़ाई होती है। उसके बाद एक स्टेटमेंट आती है डोंगा। अब डोंगा क्या है अगर पूछ लिया जाए आपसे, तो ये क्या है आपका, ये भी एक तरीके की बोट होती है, एक तरीके की नाव होती है जो आपको कहाँ देखने मिलती है, डल लेक और झेलम रिवर में आपको देखने के लिए मिलती है। अगर पूछ लिया जाए कि डोंगा कहाँ का वो है, तो आपका डल लेक और झेलम रिवर का है। ठीक है, इन डोंगा के अंदर में क्या होता है, हाउसेज, हाउस की तरह ही डिफरेंट टाइप्स के रूम्स बने होते हैं। उसके बाद एक आता है आपका ख़त्म बंद। अगर पूछ लिया जाए ख़त्म बंद जो है वो क्या होता है, तो ये आपका हाउस बोट में ही कुछ इस तरीके की आ, कुछ कार्विंग की होती है, कुछ इस तरीके का डिज़ाइन बना हुआ होता है जिसको हम ख़त्म बंद कहते हैं, जो कि जिग्सॉ पजल की तरह दिखता है, दिखने में इसका पैटर्न जो होता है वो। ठीक है, ये भी एक तरीके की बोट है। शिकारा जो है वो भी एक तरीके की बोट है आपकी जो कि डल लेक और श्रीनगर में मिलती है। तो आपसे शिकारा पूछ लिया जाए, ख़त्म बंद पूछ लिया जाए, डोंगा पूछ लिया जाए, तो ये सारे आपके कहाँ पर है, डल लेक में और श्रीनगर में आपकी ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं हम कश्मीर के हाउसेज़ के बारे में। ठीक है, हाउसेज़ का क्वेश्चन यहाँ पे ज़रूर आता है, ठीक है, क्योंकि एक थीम से रिलेटेड है अपना ये। तो कश्मीर के हाउसेज कैसे होते हैं, houses are made from stones cut and kept one on the top of the other and coated with mud. कैसे होते हैं आपके, स्टोन से बने हुए होते हैं, जो कि स्टोन्स को एक दूसरे के ऊपर कट करके लगाया जाता है और फिर उसको मड से कोट किया जाता है, यानी जो आपका मिट्टी होती है उससे उसको कोट किया जाता है। Wood is also use, wood भी उसको यूज़ करते हैं। और इनकी जो रूफ होती है वो आपकी स्लोपिंग रूफ होती है। याद रखेंगे आप, कश्मीर के हाउसेज की रूफ जो होती है वो आपकी स्लोपिंग रूफ होती है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से पॉइंट अपना नेक्स्ट वाला।
नेक्स्ट है आपका एक स्टेटमेंट है यहाँ पर कि गुजरात में जो भूकंप आया था कच्छ एरिया में, वो आपका आया था 26 जनवरी 2001 में, ठीक है। 2001 में आपका 26 जनवरी गुजरात के कच्छ एरिया में भूकंप आया था। सीस्मोलॉजी अगर बात करें तो भूकंप विज्ञान है, जिससे कि भूकंप की आपकी जानकारी मिलती है कि कितनी उसकी तरंगें तेज़ थी, कितनी कैसे थी, ठीक है। एक आता है आपका रेक्टर स्केल। रेक्टर स्केल क्या होता है आपका, इसको हम बोलते हैं Richter magnitude test scale. RMTS की अगर आपसे फुल फॉर्म पूछ ली जाए तो ये आपकी रेक्टर स्केल का फुल नेम है, रिक्टर मैग्नीट्यूड टेस्ट स्केल, ठीक है। उसके बाद it is a mathematical device to determine the magnitude of earthquake, ठीक है। ये क्या है आपका, एक मैथमेटिकल डिवाइस है जिससे कि अर्थक्वेक के बारे में हम पता करते हैं कि उसकी क्या हो रही है, गति रही है। It was developed by Charles F Richter, ठीक है। चार्ल्स एफ रेक्टर ने इसको 1935 में इसको डेवलप किया था। उसके बाद आता है एक आपका सिज्मोग्राफ। सिज्मोग्राफ क्या होता है, भूकंप सूचक यंत्र होता है जिससे कि हम रिकॉर्ड करते हैं भूकंप के बारे में। इसके अलावा अगर आपसे पूछ लिया जाए कुछ नेचुरल क्लेमिटीज़ जो आपकी भूकंप के अलावा होती है, तो आपकी ड्रॉट होती है, फैमिन होती है, सुनामी होती है, लैंडस्लाइड, साइक्लोन और फ्लड आपकी, ये सारी आपकी नेचुरल आपकी जो आपदाएं होती है, प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, ठीक है। स्टेथोस्कोप क्या होता है आपका, उसके बारे में देख लेते हैं। ये होता है आपका जो आपकी हार्ट बीट को सुनने के लिए यूज़ किया जाता है, ये इस तरीके का होता है, आपने डॉक्टर्स के पास में देखा भी होगा। उसके बाद आता है विक्टोरिया टर्मिनल। विक्टोरिया टर्मिनल आपका कहाँ पर है, मुंबई में है। वनगम आपका कहाँ पर है, गुजरात में है, ठीक है। नीम लीव्स जो होती हैं वो इंसेक्ट से आपको प्रोटेक्ट करती हैं। आपकी जो नीम लीव्स होती हैं वो आपके जो बीज होते हैं उनको प्रोटेक्ट करती हैं इंसेक्ट से, इसलिए हम जो हमारे बीज होते हैं, जो धान वगैरह होते हैं, उसके अंदर में नीम की पत्तियाँ रखते हैं। Good seeds were stored in dried gourd. जो पहले के टाइम पे अगर बात की जाए, जो गुड सीड्स होते हैं, जो अच्छे सीड्स, उनको लौकी में यानी कि जो ड्राइड गॉर्ड होते हैं उसके अंदर में उनको स्टोर करके रखा जाता था और उनको मड से कोट किया जाता था। एक ही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, growing the same crop over and over and using so many chemicals affect the soil badly and the land become unfertilise, ठीक है। देखो इसमें क्या है कि अगर एक ही फसल को बार बार एक धरती पर उगाया जाता है और बहुत ज़्यादा केमिकल यूज़ किए जाते हैं तो क्या होगा, भूमि जो होगी वो आपकी अनउपजाऊ हो जाती है एक तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आपका उंधिया क्या होता है। उंधिया एक तरीके की आपकी डिश है, एक सब्जी कह सकते हैं, एक काइंड ऑफ स्ट्यू है आपकी। इसमें क्या करते हैं, जो पोट होता है आपका, जो एक पॉट होता है, उसको क्या करते हैं, उसको उल्टा रखते हैं, उसको मतलब जो गर्म कोयला होता है उसके अंदर में उल्टा रखते हैं, अपसाइड डाउन। और गुजराती भाषा में अपसाइड डाउन यानी उल्टे को ही उंधिया कहा जाता है, इसलिए इस डिश का नाम क्या है, उंधिया है। ये आपका बाजरा की रोटी, मटर, कर्ड और बटर, कर्ड और बटर मिल्क के साथ में खाया जाता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है पर ठीक है, एनसीईआरटी में है तो ज़रूरी है। कंपोस्ट क्या होता है आपका, कंपोस्ट होता है आपका नेचुरल फर्टिलाइजर होता है, ठीक है। It is prepared by putting garden waste. जो आपका गार्डन का वेस्ट होता है ना, कुछ जो आपका किचन का सामान बच जाता है, फल फ्रूट सब्जियों के छिलके, इन सबको अगर आप डाल देते हैं अपने उसमें गार्डन में तो क्या होता है, ड्राइड लीव्स वगैरह होगी, तो इसको जो नेचुरल खाद बनती है उसको हम बोलते हैं कंपोज्ड, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं अर्थवॉर्म्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
इसके बारे में आपका क्वेश्चन आया हुआ है। अर्थवॉर्म्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, सॉइल्स के बेस्ट फ्रेंड माने जाते हैं, मिट्टी के जो है बहुत ही पक्के मित्र माने जाते हैं। क्यों माने जाते हैं? क्योंकि the earthworm soften the soil as they keep digging underneath to make tunnels. वो क्या करते हैं कि वो क्या करते हैं, ज़मीन को डिगिंग कर देते हैं, यानी कि उसको खोद खोद करके क्या कर देते हैं, खोखला कर देते हैं, एक तरीके से थोथा कर देते हैं, टनल्स बना लेते हैं वहाँ पर, जिसकी वजह से इतनी हेल्प हो जाती है कि जो एयर और वाटर है वो ईजीली जो आपकी मिट्टी है उसके अंदर में एंटर कर पाता है। The earthworms also eat dead leaves and plants. वो क्या करते हैं, वो डेड लीव्स को, जो गली सड़ी पत्तियां होती हैं, पौधे होते हैं, उनको वो खा जाते हैं, ठीक है। और खाने की वजह से क्या होता है, they are dropping fertile fertilize the, ठीक है, सॉइल। वो क्या करते हैं, मिट्टी को उपजाऊ कर देते हैं, ठीक है। जो भाई गले सड़े पत्तियाँ होती हैं उनको ये खा लेते हैं, तो उससे क्या होगा, मिट्टी जो होती है वो उपजाऊ होती है। एक नेचुरल तरीके का फर्टिलाइजर हो गया ये, है ना। तो अर्थवॉर्म्स इस तरीके से सॉइल के बेस्ट फ्रेंड होते हैं। क्रोटोन प्लांट, क्रोटोन प्लांट कौन से होते हैं? अगर आपसे पूछ लिया जाए ऐसा कौन सा प्लांट है जो कि आ, मिट्टी के बारे में ये सिग्नल देता है कि भाई मिट्टी जो है वो सूखी हो चुकी है, तो वो कौन से प्लांट होंगे? क्रोटोन प्लांट होंगे, जो ये सिग्नल देते हैं कि मिट्टी जो है वो भाई सूखी हो चुकी है, फला मतलब उसको और ज़्यादा पानी की ज़रूरत है। The roots of croton do not go deep in the ground. जो इसके रूट्स है ना वो बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाते हैं, ठीक है, ग्राउंड में। So when the top layer of soil become dry the croton leaves bend and become limp. किस तरीके से सिग्नल देते हैं? जो इसके आपकी मिट्टी के जो ऊपरी सतह होती है ना, अगर आपको वो ड्राई दिखाई दे रही है, that means इसके जो पत्ते होंगे ना वो झुक जाएंगे, तो आपको समझ जाना चाहिए कि भाई क्रोटोन प्लांट के पत्ते अगर झुके हुए हैं तो इसका मतलब आपकी जो मिट्टी है उसको पानी की ज़रूरत है वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फटाफट से। नेक्स्ट है आपका आदिवासी, जो आपके बात की जा रही है यहाँ पे कुड़ुक भाषा के जो Kurukh is a community of Adivasi people in Jharkhand. Kurukh एक कम्युनिटी है आदिवासियों की जो कि कहाँ पर है आपकी, झारखंड में है। ये भी आपका आया हुआ क्वेश्चन है, याद नहीं रहे तो इस तरीके से याद कर लेना। डी इसमें भी आता है, डी इसमें भी आता है, एक कॉमन सा हो गया, ठीक है। तो कुड़ुक आपका कहाँ है, झारखंड में है। तोरांग मीन्स क्या होता है, जंगल होता है कुड़ुक भाषा में, ठीक है। अगर पूछ लिया जाए तोरांग क्या होता है आपका, तो जंगल होता है कुड़ुक लैंग्वेज में। Lottery for farming in Mizoram, lottery farming जो होती है वो कहाँ पर होती है, तो आपकी मिजोरम में होती है, ठीक है। एल ओ में ओ लॉटरी में आता है और मिजोरम में भी ओ आता है, ठीक है। तो ये होगा आपका एक इंपॉर्टेंट टर्म और है जो आपकी पूछी गई है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में कि वन टीन ऑफ लैंड जो होती है क्या होती है, और मतलब एकदम भयंकर वाले ऑप्शन होते हैं इसके अंदर में कि आप ऑप्शन में मतलब ज़रूर कंफ्यूज हो जाओगे, लेकिन एक चीज़ याद रखनी है आपको, the land which we grow one tin of seed is called one tin of land. यहाँ पे क्या याद रखना है, जिसपे हम एक टीन सीड जो है हम उगाते हैं, ग्रो करते हैं, इतना याद रखना है आपको। जो ग्रो करते हैं ना उसको कहते हैं वन टीन लैंड। अब आप एक तरीके से मतलब देसी भाषा में अगर इसको समझो कि एक बाल्टी आपके पास में भाई गेहूं है, तो आप कहोगे कि एक बाल्टी गेहूं हम जितनी ज़मीन पर उगाएंगे ना उसको हम कहेंगे वन सीड, मतलब वन टीन ऑफ लैंड, ठीक है। तो मतलब कि उसमें से कितना धान वापस आएगा आपका, कितना मतलब बारिश से ख़राब हो सकता है, हो सकता है आधी बाल्टी मतलब गेहूं ही आपके पास में वापस आए, या हो सकता है डेढ़ बाल्टी वापस आ जाए, तो वो हमें नहीं पता कितना आएगा, लेकिन हमें सिर्फ इतना पता है हमने उगाया कितना है, एक टीन उगाया है। तो याद रखना है ग्रो वाली स्टेटमेंट होगी यहाँ पे आपकी वन टीन ऑफ लैंड के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से राइट टू फॉरेस्ट एक्ट 2007, ये भी आपका आया हुआ क्वेश्चन है कि भाई अगर लोग जो हैं फॉरेस्ट में कुछ लोग हैं जो कि 25 साल से अगर रह रहे हैं, ठीक है, तो उनका वहाँ की ज़मीन पर, वहाँ की फॉरेस्ट लैंड पर उनका हक होता है कि वो वहाँ पर कुछ भी उगा सकते हैं। They should not be removed from the forest, उनको वहाँ पर से हटाया नहीं जा सकता अगर वो एटलीस्ट 25 सालों से वहाँ पर रह रहे हैं। तो ये जो अधिकार है ये किस एक्ट ने दिया है ये आपसे पूछा जाता है, तो आप याद रखेंगे ये आपका राइट टू फॉरेस्ट एक्ट 2007 का दिया हुआ आपका अधिकार है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं आपका जूम फार्मिंग। जूम फार्मिंग क्या होता है आपका? जूम फार्मिंग बहुत important, most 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 important, कई बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन आपका। जूम फार्मिंग होती कहाँ पे आपकी? मिजोरम में। देखो इसमें भी दो ओ है, इसमें भी एक ओ है, याद रख लेना इस तरीके से। आफ्टर कटिंग वन क्रॉप, एक फसल को काटने के बाद में ज़मीन को कुछ सालों के लिए एज इट इज़ छोड़ दिया जाता है, वहाँ पे कुछ भी नहीं उगाया जाता है, ठीक है। जो बैम्बू और वीड्स यानी कि जो वहाँ पे बांस और कुछ जो वहाँ पे घास वगैरह उग जाती है, उनको क्या किया जाता है, they are not pulled out. मैंने इन पॉइंट्स को हाईलाइट किया, ये आपको याद रखना है, इन्हीं पॉइंट्स को घुमाया जाता है। यहाँ पे नॉट पुल्ड आउट की बजाय लिख देंगे कि उनको पुल्ड आउट किया जाता है और वही स्टेटमेंट आपका गलत होगा। तो इसलिए याद रखना है जो बैम्बू और वीड्स भी अपने आप उग जाते हैं वहाँ पर, अनवांटेड प्लांट्स जो होते हैं उनको पुल्ड आउट नहीं किया जाता है। They are cut and burnt, ठीक है, उनको ऊपर से काट दिया, जैसे इस तरीके से ये इनकी जड़ें हैं तो उनको यहाँ से काट देंगे लेकिन उसको उखाड़ेंगे नहीं, कट कर दिया जाता है, बर्न्ट किया जाता है ताकि उनकी जो राख है उससे ज़मीन जो होती है वो फर्टिलाइज हो जाती है अपने आप, ठीक है। When the land is ready for farming it is lightly dug up not ploughed, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, लाइटली डग अप किया जाता है, प्लफ नहीं किया जाता है बिल्कुल भी उसको, मतलब उसको मतलब गहराई से जोता नहीं जाता है, लाइटली थोड़ा सा डग अप किया जाता है। Weeds and other unwanted plants are also not pulled out. जो भी आपकी अदर भी अनवांटेड प्लांट्स जो लग जाते हैं, भाई जिस ज़मीन पर आप कुछ सालों के लिए कुछ नहीं उगाओगे तो कुछ तो उगेगा ना वहाँ पे, कुछ चीज़ें अपने आप भी उग जाती है, तो उनको आप क्या करेंगे, सिर्फ कट करेंगे, उनको भी पुल्ड आउट नहीं करते हैं ताकि वो ज़मीन के अंदर मिल जाए और एक नेचुरल फर्टिलाइज़र का काम करे, सॉइल को फर्टाइल कर दे, उपजाऊ कर दे, ठीक है। In one farm different type of crops, एक ही मतलब फार्म में डिफरेंट तरीके की क्रॉप्स आप लगा सकते हैं, जैसे मेज़ हो गया आपका, वेजिटेबल्स हो गया, चिलीज हो गया, राइस हो गया, ये सारी चीज़ें आप उसके अंदर लगा सकते हैं। ये भी आपका स्टेटमेंट में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये सारी स्टेटमेंट आप जूम फार्मिंग के बारे में याद रखेंगे। एक क्रॉप को एक बार लगाया जाता है, फिर बहुत सालों के लिए ज़मीन को छोड़ दिया जाता है। जो भी इस भूमि पर लगता है उसको पुल्ड आउट नहीं करते हैं, उसको कट करके बर्न कर दिया जाता है, दैट्स इट. और उसको क्या किया जाता है, लाइटली डगअप किया जाता है, उसको हम लोग गहरा नहीं खोदते हैं। और एक ही ज़मीन पर बहुत सारी फसलें जो है वो लगाई जा सकती हैं। उसके बाद आता है एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, चिरॉय डांस होता है आपका। चिरॉय डांस कहाँ का है आपका? ये आपका मिजोरम का है, ठीक है। Jhum farming, one tin land, Cheraw dance, ये सारे चीज़ आपके मिजोरम से रिलेटेड है। इसमें क्या होता है, पेयर्स में बैठते हैं यहाँ पे आप देखेंगे जैसे कि जो बैम्बू स्टिक्स को होल्ड करके ये इस तरीके से पेयर्स में बैठते हैं और ये स्टिक्स को ऊपर नीचे करते हैं और ये यहाँ पे जो गर्ल्स होती हैं वो इस तरीके से डांस करती हैं आपकी। तो ये ये सिर्फ इतना पूछा जाता है कहाँ का है, तो ये आपका मिजोरम का है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से। नेक्स्ट है आपका कि एक famous unusual artist Vishnu Chinchalkar, Chinchalkar, ठीक है, ये आपका दिया हुआ है, कहाँ से है? इंदौर मध्य प्रदेश से है। ये आपकी ड्राई लीफ से बहुत ही ब्यूटीफुल पिक्चर्स बनाते हैं, ये आपकी एनसीईआरटी में गिवन है, जो कि उनसे प्रेरित कुछ पिक्चर्स एनसीईआरटी में दी हुई है, ठीक है। हांगकांग, ये आपका दिया हुआ है, मिलान करने के लिए आ जाता है ये क्वेश्चन। हांगकांग में क्या है, लिंग हू फैन, एक सांप से बनी हुई डिश होती है लिंग हू फैन, उसको खाया जाता है। कश्मीर में आपका fish cooked in mustard oil, Kashmir में आपकी जो मछली है उसको सरसों के तेल में पका करके खाया जाता है, ठीक है। अब आप याद रख लेना इस तरीके से, एस एच इसमें भी आता है, एस एच इसमें भी आता है, कश्मीर और फिश, ठीक है। केरला में आपका क्या होता है, बॉइल्ड टैपियोका होता है, करी एक बनाई जाती है कोकोनट ऑयल के साथ में और उसके साथ में बॉइल्ड टैपियोका होता है। कर्नाटका में आपका रागी मुड़े होता है। तो हांगकांग में आपका लिंगहू फैन होता है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका हांगकांग में जैसे जी आता है, देखो जी, और हांगकांग में टू जी है, लिंगू फैन में भी जी है। कश्मीर में एस एच आता है, फिश में भी एस एच आता है। केरला में बॉइल्ड टैपियोका और कड़ी, ये याद रख लेना भाई, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें आपकी याद रखनी है। नेक्स्ट है आपका sign language is taught at school to children who can not speak और हियर। साइन लैंग्वेज उनके लिए होती है जो बोल नहीं सकते और जो सुन नहीं सकते, ठीक है। In dance the hand and face are use to convey feeling. Dance में अगर हम बात करें तो क्या होती है, जो अपनी आपकी फीलिंग्स को कन्वे किया जाता है, किस तरीके से किया जाता है, हैंड्स और फेस के थ्रू, और उसको क्या कहते हैं, मुद्रा और भाव कहा जाता है आपका, ठीक है। मुद्रा और भाव क्या चीज़ होती है जिससे कि आप फीलिंग्स को कन्वे करते हैं जब आप डांस करते हैं, ठीक है। उसके बाद एक और important point, birds feather help them to fly और कीप देम वार्म। जो आपके बर्ड्स के जो फीदर होते हैं ना, वो उनको उड़ने में और उनको गर्म रखने में मदद करते हैं, ठीक है। एक बर्ड है आपकी मैना, उसके बारे में ये स्टेटमेंट है आपका कि वो जो करती है अपनी गर्दन को back and forth with a jerk, वो आप अपनी गर्दन को बहुत ही झटके से आगे पीछे कर सकती है। मैना एक ऐसा पक्षी है जो अपनी गर्दन को बहुत झटके से आगे पीछे कर सकती है। और आउल क्या है, वो क्या कर सकता है, अपनी जो नेक होती है backward to a large extent, वो एक बहुत ही लार्ज एक्सटेंट तक यानी कि बहुत ही पीछे तक अपनी गर्दन को जो है लेकर के जा सकता है। तो इन दोनों को आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है हमारा। नेक्स्ट है आपका ब्रेल लिपि। ब्रेल लिपि से भी एक क्वेश्चन आपका एक बनता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ब्रेल लिपि से आपका आता है, ये कितने पॉइंट पर बेस्ड होती है, तो ये आपकी सिक्स पॉइंट पर बेस्ड होती है। There is a special way of reading and writing for people who can not see, जो देख नहीं सकते हैं उनके लिए आपका ब्रेल इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। लुइस एल ब्रेल ने इसका आविष्कार किया था, ये याद रखेंगे आप। ये क्या होता है, Written on thick paper by making a row of raised dot. ये क्या होता है एक्चुअल में कि जो आपके थिक पेपर पे, एक मोटे पेपर पे आपका इसको बनाया जाता है और कुछ डॉट्स होते हैं, रेज्ड डॉट होते हैं, ठीक है, विद अ पॉइंटेड टूल, उनके द्वारा इसको बनाया जाता है। और ये किस तरीके से पढ़ा जाता है इसको, running the finger on the raised dot, इसको फिंगर्स को उनके ऊपर, उन डॉट्स के ऊपर रन करके जिन बच्चों को दिखाई नहीं देता है वो इसको पढ़ते हैं, ठीक है। ये आपका इस तरीके का होता है ब्रेल आपका, ठीक है। तो इनके लिए ये अक्षर इसी तरीके से बने होते हैं। ए है तो एक डॉट होगा इस तरीके से, बी है तो इस तरीके से दो डॉट पे बनेगा, सी है तो इस तरीके से बनेगा। ये डॉट्स बने होते हैं जिससे कि वो छू करके इस तरीके से समझ लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से। अदलज बावली जो होती है आपकी is about 18 kilometres from Ahmedabad. कहाँ पर है आपकी अदलज बावली अगर पूछ लिया जाए तो अहमदाबाद में है आपका, ठीक है। एलपीजी गैस की full form liquid petroleum gas, CNG की full form compressed natural gas, याद रखेंगे आप, ठीक है। Petrol, diesel, kerosene, LPG, wax, coal tar, engine oil, fuel, grease, सारी चीज़ें आपको किससे मिलती है? पेट्रोलियम से मिलती है। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है, इनमें से कुछ तीन ऑप्शंस थे और उसके अलावा एक ऑप्शन में था कोल, कि कौन सी चीज़ ऐसी है जो आपको पेट्रोल से नहीं मिलती है, तो आपका आंसर उसमें था कोल, ठीक है, जो कि आपको पेट्रोल से नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये था हमारा। इसके बाद एक क्वेश्चन है आपका, in Braille script rows of raised dots are made on a thick paper, this script is based on. Braille लिपि जो होती है वो कितने आपके उस पर बेस्ड होती है, डॉट्स पे, तो आपके कितने बेस्ड होती है, सिक्स पॉइंट्स पर बेस्ड होती है। देखो कितनी आवाज आ रही है। In which one of the following states is tapioca grown, जहाँ पे कसावा जो होता है, टैपियोका जो है वो वहाँ पे उगाया जाता है, कौन सा ऐसा स्टेट है? मेघालय है, पंजाब है, असम है या फिर आपका केरला है, ठीक है। तो ये आपका अगर बात करूँ मैं तो कौन से स्टेट का है आपका ये, अभी अभी हमने पढ़ा था, तो ये आपका कहाँ पे होता है, केरल में आपकी डिश होती है बॉइल्ड टैपियोका की, तो ये आपका केरला का है। ये आपका स्टार्ट हो चुका है। नेक्स्ट आपका एक बुक स्टार्ट हो चुकी है जिसमें कि एक चैप्टर है गोइंग टू स्कूल। ये भी पूछा जाता है आपका कि गोइंग टू स्कूल चैप्टर में आपका कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो असम में अगर आप ध्यान देंगे तो बैम्बू और रोप ब्रिज के द्वारा बच्चे जो है वो स्कूल जाते हैं। लद्दाख में ट्रॉली यूज़ की जाती है स्कूल जाने के लिए। केरला में एक वल्लम है जो स्मॉल वुडन बोट होती है। अगर पूछ लिया जाए वल्लम क्या चीज़ है तो एक वुडन बोट होती है, छोटी सी लकड़ी की नाव होती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका राजस्थान जिसमें कि कैमल कार्ट यानी कि आपका ऊँट इस्तेमाल किया जाता है। गुजरात में आपका जुगाड़ होता है उसको इस्तेमाल किया जाता है। जो प्लेन विलेजेस होते हैं उसमें आपका बुलक कार्ट यानी बैलगाड़ी, और जो नॉर्दर्न एरिया है उसके अंदर में लोग बर्फ़ में चल करके स्कूल जाते हैं बच्चे जो होते हैं। उत्तराखंड में आपका रॉकी और अनइवन एरिया होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे। ये आपका आसाम का हो गया, ये आपका केरला का, ये राजस्थान का, ठीक है। ये प्लेन विलेजेस का और ये गुजरात का आपका इस तरीके का कुछ छकड़ा होता है, इसको हम बोलते हैं जुगाड़, तो इसमें जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से important points. In some animals you can see the ears, in some you can not, ठीक है। कुछ एनिमल्स के ईयर्स आपको दिखाई देते हैं, कुछ के हमें दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है। बर्ड्स के जो ईयर्स होते हैं ना वो हमें दिखाई नहीं देते हैं, उनके जो ईयर्स होते हैं Both side of it head, उसके सर के दोनों तरफ जो छोटे छोटे टाइनी होल्स होते हैं ना, छोटे छोटे जो आपको कुछ दो होल्स दिखाई देंगे, वो उनके क्या होते हैं, आपके ईयर्स होते हैं, ठीक है। Generally the holes are covered with feather, they help the bird to hear. जो आपके होल्स होते हैं वो किससे, फीदर से उनके कवर होते हैं और वो बर्ड्स को सुनने में मदद करते हैं। लिजर्ड्स जो होते हैं उनके भी ईयर्स जो होते हैं वो विजिबल नहीं होते हैं। क्रोकोडाइल के ईयर भी विजिबल नहीं होते हैं। तो आप याद रखेंगे लिजर्ड हो गया, क्रोकोडाइल हो गया, ये आपको स्टेटमेंट में मिल सकते हैं इनके नाम। पैटर्न की क्या स्टोरी है भाई, पैटर्न क्या होते हैं, we can recognise animals by their skin. अब इस पे ये क्वेश्चन बना हुआ है आपका, the different pattern on the animals are due to hair on the skin. ये पूछा गया क्वेश्चन है कि जो डिफरेंट पैटर्न्स होते हैं एनिमल के ऊपर, एनिमल्स के जो, वो किस वजह से होते हैं। तो आप याद रखेंगे किस वजह से होते हैं, उनके हेयर्स की वजह से होते हैं। अगर उनके हेयर्स उतार दिए जाएँ तो उनकी बॉडी पे कोई पैटर्न्स नहीं बचेंगे, ठीक है। There will be no pattern visible to us if hairs are remove from the animal animal body. जैसे कि जेबरा हो गया, टाइगर हो गया, डियर हो गया, इनके आपको कुछ कुछ पैटर्न्स जो दिखते हैं ना, वो किस वजह से होते हैं, उनके हेयर्स की वजह से होते हैं, ऐसा कहा गया है एनसीईआरटी में, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे आपके बर्थ स्टोरी एनिमल्स की। Those animals whose ear and hair are visible to us, जिनके ईयर्स और हेयर्स हमें विजिबल होते हैं ना, वो क्या करते हैं, बर्थ देते हैं, यानी जन्म देते हैं। और जिनके ईयर्स और हेयर हमें विजिबल नहीं होते हैं वो क्या करते हैं, अंडे देते हैं, ठीक है। याद रखना, विजिबल होते हैं वो बर्थ देते हैं और जो विजिबल नहीं होते हैं वो अंडे देते हैं, ठीक है, जैसे कि आपकी लिजर्ड है। नेक्स्ट आपकी एलिफेंट के बारे में जो स्टेटमेंट है बहुत बार आती है आपकी, a group of elephant is called herd, herd कहा जाता है और हर्ड में बहुत सारी फीमेल एलिफेंट और बेबी एलिफेंट होते हैं। अब आप कहेंगे मेल एलिफेंट कहाँ है, देखते हैं। Generally elephants herd have ten to twelve females and young ones, ठीक है। कितनी होती है, दस से बारह फीमेल्स होती हैं, ठीक है, और उनके बच्चे होते हैं। Male elephant live in herd till they are fourteen to fifteen year old. Male elephant क्या करते हैं, चौदह से पंद्रह साल तक सिर्फ झुंड में रहते हैं, उसके बाद में छोड़ के निकल जाते हैं। ओल्डेस्ट फीमेल एलिफेंट जो होती है उनकी, वो सारे डिसीजंस लेती हैं और वो क्या होती है, हर्ड की लीडर होती है, ठीक है। सबसे बूढ़ी जो हाथी होती है ना, मादा हाथी, हथिनी होती है, वो आपकी लीडर होती है हर्ड की। एलिफेंट जो होते हैं बहुत ज़्यादा रेस्ट नहीं करते हैं, सिर्फ दो से चार घंटे सोते हैं। याद रखना है आपको, दस से बारह फीमेल्स होती है, चौदह पंद्रह साल की आ, उसमें आयु में एलिफेंट जो होते हैं, मेल एलिफेंट छोड़ के निकल जाते हैं झुंड से। ओल्डेस्ट फीमेल एलिफेंट उसकी लीडर होती है, बहुत ज़्यादा रेस्ट नहीं करते हैं, दो से चार घंटे सिर्फ सोते हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, elephant do not rest very much, ये हो चुका है हमारा। नेक्स्ट है आपका एलिफेंट जो होता है वो 100 किलोग्राम से भी ज़्यादा खाता है, एक अलर्ट जो अडल्ट एलिफेंट होता है, ठीक है, अडल्ट एलिफेंट जो होता है मोर देन हंड्रेड किलोग्राम। आपका जब क्वेश्चन आया था तो उसमें 200 दिया हुआ था, ठीक है, तो वो स्टेटमेंट आपकी गलत थी। हंड्रेड किलोग्राम्स लीव्स और ट्विग्स वो खा जाता है एक दिन में। उनको मड के साथ में और वाटर के साथ में खेलना बहुत पसंद है क्योंकि वो उनकी स्किन को कूल रखता है। Elephant flap their big ears to use them as a fan, अपने ईयर्स को वो पंखे की तरह इस्तेमाल करता है। इग्रेट जो होता है वो बफेलो के ऊपर, भैंस के ऊपर क्यों बैठता है, ये पूछा गया आपके उसमें लास्ट ईयर क्वेश्चंस में, तो आप याद रखेंगे ये दोनों क्या हैं आपके सहजीवी हैं, ठीक है। To eat insect from the skin of buffalo, ये क्या करता है भाई कि इसके जो स्किन होती है ना बफेलो के, उसके ऊपर जो कीड़े मकोड़े होते हैं, जो इंसेक्ट होते हैं, उनको खा के अपना पेट भर लेता है, ठीक है। तो ये एक दूसरे के लिए सहजीवी है, इग्रेट और बफेलो जो है, इसीलिए ये इसकी बफेलो की पीठ पे बैठा होता है। बहुत सारे ऑप्शन होंगे उसके अंदर कि इसको घुमाने के लिए बैठाते हैं या एटसेट्रा एटसेट्रा। अमृता जो होती है वो कहाँ पर है आपकी, खेजड़ी विलेज में रहती है, जो कि जोधपुर में आपका राजस्थान के नज़दीक हो गया, जोधपुर इन राजस्थान आपका, ठीक है। The female of this area is called Bishnoi, इनको क्या कहा जाता है, बिश्नोई कहा जाता है। They protect plant and animal, वो बिश्नोई जो होते हैं किसको, प्लांट और एनिमल्स को प्रोटेक्ट करते हैं। उनका मानना है कि अगर पेड़ नहीं तो हम नहीं, ये उनका नारा है, ठीक है। खेजड़ी ट्री जो होता है वो हमेशा किसमें, डेजर्ट एरिया में पाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इसकी जो बार्क होती है वो आपकी किसके लिए, मेडिसिन बनाने के लिए यूज़ की जाती है। इसकी जो छाल होती है, people cook and eat its fruit, यानी कि बीन्स जो होती हैं इसकी, उसको लोग क्या करते हैं, खाना बनाने में इस्तेमाल करते हैं, बीन्स का खाना बनाते हैं। वुड जो होती है, इसकी लकड़ी जो होती है, उसको कीड़े नहीं लगते कभी भी। खेजड़ी ट्री के बारे में आयु स्टेटमेंट से आपकी याद रखेंगे आप, ठीक है। बहुत ज़्यादा पानी इसको चाहिए नहीं होता, डेजर्ट एरिया में होता है ये, इसीलिए तो राजस्थान की बात की जा रही है। इसकी जो बार्क होती है वो मेडिसिन बनाने में इस्तेमाल होती है, इसकी बीन्स जो होती है खाना बनाने में इस्तेमाल होती है, और इसकी लकड़ी जो होती है वो आपके कीड़े नहीं लगते हैं। ये आपका बोचाचा विलेज, ठीक है। बोचाचा विलेज क्या है आपका, इन मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में आपकी बिहार में है ये आपका, ठीक है। मुझे कई बार वीडियो बीच में रोकनी पड़ रही क्योंकि हम लोगों के यहाँ पे कुछ रेनोवेशन का काम चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा शोर है यहाँ पे, ठीक है। तो आप थोड़ा सा मैनेज कर लेना इसको भाई। तो अनीता क्या है आपकी, एक गर्ल स्टार है। गर्ल स्टार एक तरीके का प्रोजेक्ट है आपका यूनिसेफ का, जिसमें कि कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टेल्स बताई गई हैं ऑर्डिनरी गर्ल्स के बारे में जिनकी लाइफ स्कूल जाने से चेंज हो गई है। इसमें मेन जो पॉइंट है वो आपका है हनी बी के बारे में, ठीक है। वो मधुमक्खी पालन करती है, तो मधुमक्खी के जो वो होती है वो लीची फ्लावर की तरफ जो होते हैं अट्रैक्ट होती है मधुमक्खी जो होती है। यहाँ पे गिवन स्टेटमेंट है आपका। उसके बाद में आप बात करेंगे every bee hive has one queen bee. यहाँ पे भी एलिफेंट की तरह जो लेडी मधुमक्खी होती है वो क्वीन बी होती है जो कि अंडे देती है, ठीक है। There are few males in the hive, बहुत ही कम मेल्स होते हैं जो कि आपके हाइव में रहते हैं, ठीक है। बाकी जितनी ज़्यादातर बीज होती हैं वो आपकी वर्कर बीज होती हैं। The male bee have no special role as worker, वो क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा काम नहीं करते हैं जो मेल बी होते हैं। अब आपका क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ पर इससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर में कि इसकी तरह मधुमक्खियों की तरह जो है और कौन से ऐसे वो हैं जो कि आपके इस तरीके से रहते हैं। तो आपके एंट्स हैं, टर्माइट्स हैं और वास्प्स हैं आपके, यानी कि आपकी जो चींटियां हैं, आपकी जो दीमक है और जो ततैया होता है वो आपके हनी बीज की तरह आपके रहते हैं, झुंड में रहते हैं एक तरीके से। हनी बीज, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछा हुआ क्वेश्चन है आपका, हनी बीज को पालने का सबसे अच्छा टाइम क्या है ये पूछे तो कौन सा होगा? अक्टूबर टू दिसंबर। हनी बीज के अंडे देने का टाइम कौन सा है? तो अक्टूबर टू दिसंबर, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग, अक्टूबर टू दिसंबर इनका टाइमिंग रहता है अंडे देने का, और वही इनको पालने का सबसे बेस्ट टाइम रहता है आपका हनी बीज को, ठीक है। गांधी धाम, अहमदाबाद और वलसाद कहाँ पे है आपका? गुजरात में है। कोझिकोडे कहाँ पर है आपका? केरला में है। फूड ऑफ गुजरात क्या है आपका? ढोकला, चटनी, लेमन राइस और मिठाई आपका, ये आपका गुजरात का फूड माना जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे the route from Goa to Kerala. अगर रूट देखा जाए गोवा से लेकर के केरला का, तो वहाँ पर 2000 बीच में क्या आते हैं? ब्रिजेस आते हैं आपके, और आपके बानवे टनल आते हैं, 92 टनल्स आते हैं, ठीक है। याद रखेंगे आप ये स्टेटमेंट, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है आपका। कितने ब्रिजेस आते हैं? 2000 और 92 टनल्स आते हैं। मडगांव कहाँ पे है आपका? गोवा में है। कोटियाम कहाँ पे है आपका? केरला में है, ठीक है। के से ये हो गया और के से केरला हो गया। मदर की मदर को जो है अम्मू अम्मा कहा जाता है, अम्मू माँ कहा जाता है मलयालम में, ठीक है, यानी जो नानी होती है हमारी भाषा में देखा जाए तो। मदर की एल्डर सिस्टर जिसको हम मौसी कहते हैं उसको वल्ली अम्मा कहा जाता है आपकी जो मलयालम भाषा होती है उसमें, ठीक है। मदर्स मदर्स, अम्मू अम्मा, अम्मू माँ और ये वल्ली अम्मा, ठीक है। यहाँ पे लैंग्वेज देखेंगे बाकी स्टेट्स की, मलयालम है आपकी केरला की, कोंकणी है आपकी गोवा की, ओ से यहाँ पे है और ओ गोवा में भी है, ठीक है। मराठी है आपकी महाराष्ट्र की, एम से मराठी, एम से महाराष्ट्र। कन्नड़ा है आपकी कर्नाटका की, के से कन्नड़ा और के से कर्नाटका आपकी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से। नेक्स्ट है आपका इन केरला फेरी। फेरी क्या चीज़ है अब आपकी? फेरी होती है काइंड ऑफ बोट्स, ठीक है, कुछ एक तरीके की नाव होती है जो कि कॉमनली यूज़ की जाती है ट्रैवल करने के लिए। तो फेरी क्या है? एक तरीके की नाव है। Train took six hours to reach Kottayam from Kozhikode. Kozhikode से अगर ट्रेन का हम देखा जाए कोटियम तक जाने का तो आपका सिक्स आवर्स का रन रहता है। अगर बात कर ली जाए गांधीधाम और नागरकोइल की डिस्टेंस की, अगर रूट की बात कर ली जाए ट्रेन से तो दो हज़ार छः सौ उनचास, टू सिक्स फोर नाइन किलोमीटर्स आपका रहता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से कर्णम मलेश्वरी के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स को। स्टेटमेंट बहुत आती है एनसीईआरटी में। वेट लिफ्टर है कर्णम मलेश्वरी आपकी, कहाँ पर रहती है? आंध्र प्रदेश में रहती है, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। कर्णम मलेश्वरी में देखो यहाँ पे भी ए, यहाँ पे भी ए, यहाँ पे भी ए, बहुत सारे ए है ना, चार ए है, तो हम किसकी तरफ जाएंगे? आंध्र प्रदेश भी ए से स्टार्ट होता है, तो ऑप्शंस में से आंध्र प्रदेश लगा देना आप लोग कर्णम मलेश्वरी के लिए। उनके फादर क्या है? पुलिस कांस्टेबल हैं, ठीक है। उन्होंने 12 साल की उम्र में वेट लिफ्टिंग स्टार्ट कर लिया था और अभी वो क्या है, 130 किलोग्राम तक उठा सकती हैं। इतनी चीज़ें याद होगी फटाफट से। 12 साल की उम्र में वेट लिफ्टिंग स्टार्ट कर दिया था, 130 किलोमीटर तक उठा सकती हैं, आंध्र प्रदेश में रहती हैं, ठीक है। कर्णम मलेश्वरी ने 29 इंटरनेशनल लेवल पे मेडल्स जीते हैं। उनकी चार बहनें हैं जो भी वेट लिफ्टिंग करती हैं, ठीक है।
फटाफट नेक्स्ट पे बढ़ जाते हैं। कर्णम मलेश्वरी के बाद आता है आपका एक चीज़ और बोली हुई है इसमें, इससे क्वेश्चन कभी नहीं आया पर पता होना चाहिए। ज्वाला, लीला और हीरा जो है तीन सिस्टर्स होते हैं जो कि कबड्डी के प्लेयर हैं, ठीक है। कबड्डी में क्या होते हैं, सेवन प्लेयर्स होते हैं दोनों टीम्स में। Game of kabaddi is played over forty minutes with a five minute break. forty minute का गेम होता है, फाइव मिनट का ब्रेक होता है। कबड्डी को छेडुगुडु कहा जाता है आंध्र प्रदेश में, ठीक है। हुतु तुतु कहते हैं वेस्टर्न इंडिया में आपका, ये छडुगुडु कहा जाता है साउथ इंडिया में, हाडू डूडू कहा जाता है ईस्टर्न इंडिया में, और कबड्डी कहा जाता है पंजाब में। नेक्स्ट है आपका the valley of flowers. Valley of flowers यहाँ पर फूलों की घाटी जो है वो कहाँ पर है आपकी, तो वो कहाँ पर है आपकी, उत्तराखंड में है आपकी, ठीक है। यू के बाद में वी आता है ना, तो वैली ऑफ फ्लावर्स कहाँ पे आपकी, उत्तराखंड में है आपकी, याद रखेंगे आप। Colours are made from many flowers, बहुत सारे ऐसे फ्लावर्स होते हैं जिनसे कलर बनता है, जैसे मैरीगोल्ड हो गया, जिनिया हो गया, ठीक है। ये जो कलर्स होते हैं उनको हम क्लॉथ्स को डाई करने में यूज़ करते हैं, इसके अलावा इनको मेडिसिन बनाने में यूज़ करते हैं। एक चीज़ आपको और याद रखनी है, कन्नौज डिस्ट्रिक्ट जो होती है उत्तर प्रदेश की, वो आपकी कहाँ पर है, इत्र बनाने के लिए फेमस है। उत्तर और इत्र दोनों याद इस तरीके से रख लेना, उत्तर और इत्र, ठीक है। उत्तर प्रदेश किस चीज़ के लिए फेमस है आपकी, इत्र बनाने के लिए फेमस है। इत्र हो गया, केवड़ा वाटर हो गया, रोज़ वाटर हो गया, ये सारी चीज़ें आपकी जो होती हैं किससे बनाई जाती है, फ्लावर्स से बनाई जाती है। इसके अलावा एक चीज़ और है कि फ्लावर्स जो होते हैं ना वो खाए भी जाते हैं, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में क्या होता है, कचनार के जो फ्लावर्स होते हैं ना उनको खाया जाता है, उसकी वेजिटेबल खाई जाती है उत्तर प्रदेश में। केरला में क्या होता है आपका, बनाना फ्लावर्स की वेजिटेबल खाई जाती है, और महाराष्ट्र में आपके सहजन के फ्लावर्स होते हैं। तो इसको आप याद रखेंगे कौन कौन सा फ्लावर किससे रिलेट करता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से मधुबनी पेंटिंग के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं आपके जो कि पूछे जाते हैं। मधुबनी पेंटिंग क्या है आपकी, इसको मधुबनी क्यों कहा जाता है, पहली बात तो क्योंकि ये आपकी बिहार के मधुबनी डिस्ट्रिक्ट से आपके संबंधित है, इसलिए इसको मधुबनी कहा जाता है। ये पेंटिंग जो होती है खास तरीके से बनाते हैं out of the paste of powdered rice. जो चावल होता है ना उसका पिसा हुआ जो बूरा होता है उससे चावल को पीस करके इसको बनाया जाता है, फिर इसमें कलर मिक्स कर लिया जाता है उस पिसे हुए चावल में, ठीक है। The colours used in Madhubani paintings are very special. कैसे यूज़ किया जाता है, टू मेक देम इंडिगो, यानी नील, हल्दी और जो कलर्स होते हैं ना फ्लावर से, ट्रीज से, उन सबको मिक्स करके इसका कलर बनाया जाता है, ठीक है। इंडिगो यानी नील, हल्दी और बाकी फ्लावर्स से इसका कलर बनाया जाता है। द पेंटिंग में क्या क्या चीज़ें होती है, एनिमल्स होते हैं, ह्यूमन बींग्स होते हैं, ट्रीज होते हैं, फ्लावर्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं, फिशेज होती हैं, ठीक है। इन सब की ये पेंटिंग आपकी होती है जो मधुबनी पेंटिंग होती है, कुछ इस तरीके की दिखती है भाई, कब कहीं पे एनिमल्स बने होंगे, कहीं पे ह्यूमन्स होंगे, कहीं पे मछलियाँ बनी होंगी, इस तरीके से होती है। बालवनिका विलेज, विलेज जो होता है वो कहाँ पर है आपका, कर्नाटका में है। बालवनिका विलेज कहाँ पे है आपका, कर्नाटका में है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे बालवनिका के ए से खत्म हो रहा है और ये यहाँ पे कर्नाटका के ए से शुरू हो रहा है।
भाई देखो इतने सारे राज्य हैं, इतने सारे नाम हैं, तो कुछ कुछ ऐसे इस तरीके से ट्रिक बना लिया करो कि याद रह जाए वो। This lesson talk about the process of cultivating of onion crop. यहाँ पे ऑनियन क्रॉप के बारे में बात की जा रही है कि जुलाई मंथ जो होता है ऑनियन क्रॉप के लिए सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, खुंटी के बारे में बात की गई। खुंटी एक चीज़ है जो क्या होती है, आयरन रॉड होती है, जिसको कि सॉइल को डिग करने के लिए, खोदने के लिए, उसको सॉफ्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए खुंटी क्या है तो आपको पता होना चाहिए आयरन रॉड होती है, ठीक है। ट्वेंटी डेज़ के अंदर हमें आपकी जो जो ये आपकी प्याज की जो फसल होती है वो उसके जो होते हैं स्प्राउट्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, मतलब कि ट्वेंटी डेज़ ये लेती है आपकी। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग फटाफट से बर्ड्स एंड their nest, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका ये वाला, बर्ड और इनके नेस्ट के बारे में, ठीक है। बारबेट जो होती है या फिर कॉपर मिथ जो होती है वो आपकी नेस्ट को क्या करती है, होल इन ट्री ट्रंक, जो कहाँ पे बनाती है, its nest in a hole in tree trunk. Tree trunk जो आपका पेड़ का तना होता है उसके अंदर छेद करके अपना घोंसला बनाती है। टेलर बर्ड जिसको हम दर्जन चिड़िया कहते हैं वो अपनी शार्प बिक को यूज़ करती है दो पत्तों को आपस में सिलने के लिए, ठीक है। क्रो सबसे इंपॉर्टेंट इसका आया हुआ है आपका कि कौन सा ऐसा पक्षी है जो सबसे ऊंचा घोंसला बनाता है, पेड़ पर सबसे ऊंचा घोंसला कौन बनाता है, क्रो बनाता है, ठीक है। याद रखना है आपको, क्रो सबसे ऊंचा घोंसला बनाता है, ठीक है। सन बर्ड क्या होती है आपकी, सन बर्ड तो makes a nest that hangs from the branch of a small tree और बश, ठीक है, जो कि क्या होते हैं आपके ट्री जो होता है ना उसकी ब्रांच पे इस तरीके से घोंसला बनाता है ये आपका, जो लटकता हुआ घोंसला बनाता है। लटकता हुआ घोंसला कौन बनाता है, सन बर्ड बनाता है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका डव, जिसको हम फाख्ता कहते हैं, वो अपना घोंसला बनाता है thorn of cactus plant and mehndi hedge जो आपका। तो पूछा जाए कि कैक्टस के प्लांट में और मेहंदी की मेड में अपना घोंसला कौन बनाता है, मेहंदी की मेड में आता है डी, तो आपका हो गया डव, ठीक है। और कैक्टस सी के बाद में आता है डी, तो डव जो होता है ना वो कैक्टस प्लांट में और मेहंदी की मेड में अपना घोंसला बनाता है। सन बर्ड, सन उगता हुआ सन, ठीक है, उगता हुआ सन को आप हैंग से ऐसे रिलेट कर लेना है, हैंग किया हुआ घोंसला किस कौन बनाता है, सन बर्ड बनाता है। और कौवा अपना घोंसला सबसे ऊपर बनाता है। पिजन जो होता है, कबूतर आपने देखे होंगे गुटर गू करते हुए, कोई डेजर्ट बिल्डिंग जो होती है, जब भी आप देखोगे ना कोई खाली बिल्डिंग में जाओगे वहाँ पे आपको कबूतर बोलते हुए नजर आएंगे, ठीक है। इंडियन रॉबिन जो होती है आपकी, वो क्या करती है, lays its eggs in between two stone, in between of stone. मैं इसको याद करने के तरीके से बता रही हूँ, छोटे छोटे बच्चे आपने देखे होंगे ना रोड साइड में, तो वो आपका इंडियन रॉबिन को याद कर लेना, रोड साइड में स्टोन्स के बीच में अपना अंडे देते हैं। जो आपकी कोयल बर्ड होती है, does not make its own nest, वो आपकी खुद का घोंसला नहीं बनाती है, वो अपने अंडे जो होते हैं कौवे के घोंसले में रखती है और कौवा ही उनको अपने अंडों की तरह पालता रहता है, ठीक है। मेल वीवर जो होते हैं, bird make beautiful woven nest, the female looks at all the nest and choose the one that she likes the best and decides in which to lay her egg. जो मेल वीवर बर्ड होती है ना वो अपना घोंसला बनाती है, बनाता है मतलब, और जो फीमेल वीवर होती है वो उनमें से आकर के चूज़ करती है, अच्छा ये वाला तो अच्छा नहीं है, ये वाला अच्छा नहीं है, ये वाला बहुत सुंदर घोंसला लग रहा है, मैं इसी में अपने अंडे दूँगी, ठीक है। तो इस तरीके से वो अपना अंडे देती है, जो सबसे सुंदर उसको घोंसला लगता है उसके अंदर में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बर्ड्स जो होते हैं ना वो अपने घोंसले का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ अंडे देने के लिए करते हैं, ठीक है। आप जैसे ही उनके अंडे जो होते हैं वो टूट जाते हैं, उनमें से चिक्स बाहर निकल जाते हैं, वो अपना घोंसले को छोड़ देते हैं, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे, अगर हम बात करें स्पैरो के बारे में, चिड़िया के बारे में, फाख्ता, सन बर्ड के बारे में, तो ये लोग क्या करते हैं, पेयर्स में काम करते हैं। जब ये अपना घोंसला बनाते हैं तो पेयर में घोंसला बनाते हैं, ठीक है। गीजू भाई बड़े का कहाँ से रिलेटेड है आपके, गुजरात से रिलेटेड है। जी से गीजू भाई, जी से गुजरात, ठीक है। भाई वैसे भी गुज भाई मतलब वहाँ पे यूज़ करते हैं, मोटा भाई जैसे यूज़ करते हैं गुजरात में। He wrote many stories for children, इन्होंने क्या है बच्चों के लिए बहुत सारी स्टोरीज लिखी है गीजू भाई ने, ठीक है। ये आपके वो सारे जिनके हमने बात की है, जिन जिनके घोंसलों के बारे में, वीवर बर्ड के बारे में, सन बर्ड जिसको कहते हैं शक्करखोरा, ठीक है, कल चिड़ी, इंडियन रॉबिन कहते हैं कल चिड़ी को, ठीक है, डव हो गया आपका, बसंत गौरी हो गया, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा एक चीज़ और आपको याद रखनी है, जो काव होते हैं ना, Cow have short front teeth for snipping grass. इसके जो आगे वाले दांत होते हैं ना काव के, बहुत छोटे होते हैं, ठीक है। तो ये किसके लिए, ये अपना आराम से ग्रास को चबा पाती है। और जो कैट होती है उसके दांत जो होते हैं वो बहुत शार्प होते हैं। इसमें एक पूछा गया क्वेश्चन है आपका एनसीईआरटी में कि ऐसा कौन सा जानवर है जिसके दांत जो होते हैं वो उम्र भर बढ़ते रहते हैं, तो ये आपकी क्या है, स्क्वेरल होती है, जिसके front teeth keep growing throughout their life. इसके क्या है, दांत हमेशा घिसते रहते हैं और थ्रू आउट लाइफ बढ़ते भी रहते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे कि स्क्विरल जो स्क्वेरल जो होती है उसके दांत हमेशा से बढ़ते रहते हैं, थ्रू आउट लाइफ उसके दांत जो है बढ़ते रहते हैं, घिस जाते हैं फिर बढ़ जाते हैं, ठीक है। स्नेक्स जो होते हैं हैव शार्प कर्व्ड टीथ, इनके क्या होते हैं, कर्व्ड टीथ होते हैं, but they do not chew their prey. ये नेक्स्ट हम याद रखेंगे कुछ जगहों के नाम है जो हमें याद रखने कहाँ कहाँ पर है। तो फर्स्ट है आपका नल्लामदा। नल्लामदा कहाँ पे आपका, आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। बाजार गांव कहाँ पे आपका, महाराष्ट्र में है। होलगुंडी आपका कर्नाटका में है। कफ परेड आपकी मुंबई में है, ठीक है। एक चिल्ड्रंस की पंचायत है जिसको कि भीमा संघ कहा जाता है, वो भी आपकी होलगुंडी में है, ठीक है। आप याद रखेंगे एक बच्चों की पंचायत है जो पानी के बारे में उन्होंने काफ़ी काम किया था अपने गांव में, वो कहाँ पर है आपका, होलगुंडी में है, ठीक है। इस तरीके से याद रख लेना कि वहाँ पे बच्चे ही जो है ना ऐसे गुंडी वाले काम करते हैं, बिल्कुल पंचायत बच्चे ही रहते हैं वहाँ पे, जिसका नाम क्या है आपका, भीमा संघ है। पंचायत का नाम क्या है, भीमा संघ, बच्चों की पंचायत होलगुंडी में है आपकी, ठीक है। नल्लामंदा आपका आंध्र प्रदेश में, बाजार गांव महाराष्ट्र में, होलगुंडी आपका कर्नाटका में और कफ परेड आपका मुंबई में है। ओ आर एस जो है इसमें दिया हुआ है तो आप याद रख लेना, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन इसका फुल फॉर्म होता है आपका, ठीक है। मैं एक भी पॉइंट नहीं छोड़ती हूँ जो आपका एनसीईआरटी में गिवन है। बनियन ट्री के बारे में देख लेते हैं।
इसका भी आया हुआ क्वेश्चन है आपका। बनियन ट्री क्या होती है? हैंगिंग ब्रांचेज होती हैं और actually the roots of tree, ठीक है। ये आप याद रखेंगे, जो इसकी ब्रांचेज लटक रही होती हैं वो एक्चुअल में क्या होती हैं, इसकी रूट्स होती हैं, ठीक है। They grow down from the, they grow down from the branches until they reach the ground. अब इसकी जो रूट्स होती हैं वो इतनी ज़्यादा गहरी होती हैं जो नीचे पानी तक पहुंच जाती हैं बिल्कुल, ठीक है। These roots are like pillar that provide strong support, ठीक है। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है ट्री को देती है, बिल्कुल एक पिलर की तरह होती है इनकी जो जड़ें होती है बनियन ट्री की। Banyan tree also has roots under the ground, ये अंडर द ग्राउंड, ग्राउंड के नीचे भी इसकी रूट्स होती हैं और जो हैंगिंग ब्रांचेज होती हैं वो भी इसकी रूट्स होती हैं, इसकी जड़ें होती हैं, ठीक है। आप देखेंगे बनियन ट्री इस तरीके का होता है तो इसकी यहाँ पर भी जड़ें हैं और ये जो इसकी इस तरीके से लटक रही होती है ब्रांचेज, ये भी इसकी क्या होती है, जड़ें होती हैं जो बिल्कुल एकदम धरती तक पहुँचती है। डेजर्ट ओक क्या होता है, आया हुआ क्वेश्चन है आपका ये भी। डेजर्ट ओक पहली बात तो कहाँ पाया जाता है आपका, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है, ऑस्ट्रेलिया में। ओक और ऑस्ट्रेलिया ऐसे याद रख लेना। It grows almost as tall as your classroom wall, मतलब आपकी क्लासरूम वॉल की तरह बड़ा होता है आपका ये, ठीक है। थर्टी पेड़ों को आप अगर इस तरीके से लिटा दें एक लाइन में तो उतना बड़ा आपका ये होता है डेजर्ट ओक जो होता है। इसकी भी जो रूट्स होती हैं ना वो बिल्कुल पानी तक नीचे जाती हैं, तो इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि ये इसमें डेजर्ट ओक में और बनियन ट्री में, क्योंकि इसकी स्टेटमेंट उसमें डाली जाती है बनियन ट्री वाले में और बनियन ट्री की स्टेटमेंट इसमें डाल दी जाती है। तो ध्यान से हम देखेंगे इसको, इसकी जो रूट्स होती हैं वो आपकी वाटर तक जाती हैं बिल्कुल, और इस पानी को स्टोर कर लेती है अपने ट्री ट्रंक में, ठीक है। ये क्या करता है, अपनी जो इसका पेड़ का तना होता है उसके अंदर में पानी को स्टोर करके रखता है डेजर्ट ओक। लोकल पीपल वहाँ के जो होते हैं इस बात को जानते हैं और जैसे ही वहाँ पानी की कमी आती है तो ये लोग क्या करते हैं, पाइप लगा करके वहाँ पर उस वाटर को पीने के लिए निकाल लेते हैं। ये डेजर्ट ओक की बात की जा रही है, मतलब कि डेजर्ट यानी कि रेगिस्तानी जगह में है ये आपका, तो ये आप याद रखेंगे कुछ स्टेटमेंट्स आपकी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से हम लोग, आज इस वीडियो में कंप्लीट करना ही है हर हाल में, है ना। अब ये क्या है आपका, ये डेजर्ट ओक के बारे में एक क्वेश्चन आया हुआ है कि आपका कहाँ मिलता है, ऑस्ट्रेलिया में मिलता है। This is special kind of tree which has it roots growing from its branches. ये देखो, ये आपका बनियन ट्री का स्टेटमेंट है जो इसमें डाल दिया है। क्या है कि इसकी जो रूट्स होती हैं वो इसकी ब्रांचेस से ग्रो होती है, नहीं बिल्कुल नहीं है। The roots of this tree go deep into the water till they reach water, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल धरती के नीचे तक जाती है पानी तक पहुंचने तक, और ये वाटर जो होता है अपनी ट्रंक में स्टोर भी करती हैं। तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, ठीक है, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ हमारा आंसर रहेगा। ये स्टेटमेंट बनियन ट्री के बारे में दिया हुआ है, ये हमारा स्टेटमेंट नहीं रहेगा। फरवरी 2014 का आया हुआ क्वेश्चन है आपका ये। Bihu festival, Bihu festival is celebrated in कहाँ पर, असम में सेलिब्रेट किया जाता है। बिहू फेस्टिवल बहुत ही मज़ेदार फेस्टिवल है, है ना। मैं फिलहाल असम में रह रही हूँ तो मैंने देखा भी है, है ना। माघ बिहू जो होता है वो सेलिब्रेट किया जाता है fourteen to fifteen of January, first and second Magh of tenth month of Assamese calendar. अगर हम बात करें तो वैसे देखा जाए जिस टाइम पे मतलब सकरात वगैरह होती है अपने यहाँ पे, तो वो होता है फोर्टीन टू फिफ्टीन जनवरी को यहाँ पर बिहू सेलिब्रेट किया जाता है।
फर्स्ट डे जो होता है बिहू का उसको उरुका कहते हैं हम, ठीक है। और एक टेम्परेरी शेड बनाया जाता है उसको कहते हैं भेला घर, ठीक है। लोग यहाँ पर एक टेम्परेरी शेड बनाते हैं उसको भेला घर कहते हैं। बोरा क्या होता है यहाँ पे, common variety of rice used in Assam, जो एक स्टिकी राइस होता है। ये चैप्टर है आपका पोचमपल्ली, ठीक है। पोचमपल्ली क्या है, Muktapur village is in the Pochampally town of Andhra Pradesh. Andhra Pradesh के पोचमपल्ली टाउन में मुक्तापुर विलेज है जहाँ की ये कहानी है, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादातर जो फैमिलीज़ है वो वीवर फैमिली है, बुनाई करते हैं, ठीक है, बुनकर फैमिलीज़ है। That is why the special cloth that they weave is called Pochampally. यहाँ पर एक पोचमपल्ली एक क्लोथ का नाम है जो कि जिसको वीव किया जाता है, और ये इस जगह के नाम से ही है क्योंकि यहाँ की ज़्यादातर फैमिलीज़ जो है वो बुनकर है। Pochampally is popularly known as silk city of India, ठीक है। सिल्क सिटी ऑफ इंडिया किसको कहते हैं, तो आपका पोचमपल्ली को कहा जाता है। अदर ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशंस यहाँ पे क्या है, कारपेट वीविंग है, टॉय मेकिंग है, इत्र मेकिंग है और साड़ी मेकिंग है। ये यहाँ पर बाकी जो चीज़ें हैं वो बनाई जाती हैं। नेक्स्ट है आपका some more examples of special things that have become famous by the name of place. इसके अलावा जैसे कि सिल्क सिटी कहा जाता है पोचमपल्ली की वजह से, इसके अलावा कुल्लू जो है आपका वो शॉल्स के लिए फेमस है, मधुबनी आपकी पेंटिंग्स के लिए फेमस है, असम आपका सिल्क के लिए फेमस है, कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी पसंद आती है और महेश्वरी साड़ीज़ जो आपकी फेमस है। ये आप याद रख सकते हैं, पूछा जाए अगर तो आपको ये पेयर याद होना चाहिए। अबू धाबी के बारे में बात करेंगे, क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ से भी। Abu Dhabi the capital of UAE, UAE की कैपिटल है आपकी। The language of Abu Dhabi, Abu Dhabi की लैंग्वेज क्या है, ए से अबू धाबी, ए से अरेबिक लैंग्वेज यहाँ पे बोली जाती है, ठीक है। Country around Abu Dhabi, Abu Dhabi के अराउंड कंट्री कौन कौन सी है, ठीक है। Country around Abu Dhabi located in desert area, क्या है, सूखा जगह है यहाँ पर, डेजर्ट एरिया है आपका, ये जो रेगिस्तानी एरिया है। यहाँ की करेंसी क्या है आपकी अबू धाबी की, दिरहम है, ठीक है। अबू धाबी में डी आता है और डी दिरहम में भी डी आता है, तो करेंसी क्या होगी आगे आपकी दिरहम होगी। सैंड डून्स किसको कहा जाता है, ये भी आया हुआ क्वेश्चन आपका। सैंड डून्स का मतलब क्या होता है, mountains made by, only made by sand, ठीक है। जो मिट्टी के बने हुए माउंटेन्स होते हैं ना जो, उसको कहते हैं सैंड डून्स आपके, ठीक है। Date palms only that can grow in desert, ठीक है। अबू धाबी में आपको किस तरीके के पौधे मिलेंगे अगर पूछा जाए तो यहाँ पर क्या होती हैं आपके डेट पाम्स होते हैं, ठीक है। In Abu Dhabi petrol is cheaper than water. Abu Dhabi के बारे में अगर स्टेटमेंट हो कि यहाँ पे डेट्स उगाई जाती हैं, ठीक है, दिरहम इसकी करेंसी है, अरेबिक इसकी लैंग्वेज है और यहाँ पे पेट्रोल जो है वो पानी से भी सस्ता है, तो ये सारी स्टेटमेंट अबू धाबी के बारे में ठीक मानी जाएगी, ठीक है। चित्तपन क्या होता है आपका, चित्तपन फादर्स के यंगर ब्रदर को यानी चाचा को मलयालम में चित्तपन कहा जाता है, ठीक है। जो चाची होती है उसको कुंजम्मा कहा जाता है मलयालम लैंग्वेज में, ठीक है। जो हम जिसको चाचा कहते हैं उनको चित्तपन कहा जाता है, जो चाची होती है उनको कुंजम्मा कहा जाता है मलयालम भाषा में। People covered their head with cotton cloth in Abu Dhabi. अब ये स्टेटमेंट भी यहाँ पे आपकी ट्रू है।
कि वो अपने हेड को कॉटन क्लोथ से ढकते हैं क्योंकि वो बहुत गर्म एरिया है। Climate of Abu Dhabi is very dry, ठीक है, बहुत ही सूखी क्लाइमेट रहती है वहाँ पर। केरला के बारे में देख लेते हैं फटाफट से। क्लाइमेट कैसा रहता है वहाँ का? ह्यूमिड रहता है, ह्यूमिडिटी वाला है, हॉट क्लाइमेट रहता है। लैंग्वेज क्या है केरला की? मलयालम है, ठीक है। फूड क्या है? इडली, डोसा, सांभर, उत्तपम है। ट्री वहाँ पर कौन कौन से पाए जाते हैं? देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन आया था आपका कि एक बच्ची है जो अपनी नानी के यहाँ पे केरला में गई हुई है, तो वहाँ पे उसको कौन से जो ट्री है वो देखने के लिए मिलेंगे? तो आपका कोकोनट है, बनाना है, पपाया है, जैक फ्रूट है और बेटल नट है। ये वाली चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी केरला में। तेज पत्ता, कार्डिमम, ब्लैक पेपर, तेज पत्ता हो गया आपका, इलायची हो गई, आपकी काली मिर्च हो गई, ये सारी स्पीसीज स्पाइसेस जो होती है आपको केरला में देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। अब देखो अबू धाबी के बारे में जैसे मैंने बताया स्टेटमेंट से क्वेश्चन आया हुआ है आपका। अबू धाबी जो क्या है, it is located in desert area, बिल्कुल ठीक बात है, रेगिस्तानी इलाके में है, ठीक है। Water is costlier than petrol in Abu Dhabi, Abu Dhabi में पेट्रोल की तुलना में पानी महंगा है। अब आप खुद सोच सकते हो स्टेटमेंट गलत होगी ना। Arabic is local language of Abu Dhabi, ठीक बात है। अबू धाबी में इस्तेमाल होने वाले पैसे को क्या कहा जाता है? दिनार कहा जाता है। ये स्टेटमेंट भी आपकी गलत हो गई, ठीक है। दिनार नहीं कहा जाता है, दिरहम कहा जाता है। तो आपकी दो स्टेटमेंट फट से देखेंगे एक नेक्स्ट हम लोग, ठीक है, जो कि आपका किसके बारे में, वहीदा प्रिज्म के बारे में, वहीदा प्रिज्म के बारे में, लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म, ठीक है। वहीदा प्रिज्म जो है आपकी कहाँ से है? थाना मंडी से है, थाना मंडी विलेज से है आपका, Rajouri district of Jammu and Kashmir. अगर पूछ लिया जाए वहीदा प्रिज्म आपकी कहाँ से है, तो थन्ना मंडी से है वो, राजौरी डिस्ट्रिक्ट जम्मू एंड कश्मीर में है आपका ये। डॉक्टर थी वो आपकी, she is an doctor in Indian Navy जो है आपकी, उसमें डॉक्टर है वो। Waheeda Prism is the first women to lead a parade, ठीक है, वो एक पहली महिला थी जिन्होंने एक परेड को लीड किया था। 36 commands have to be given during entire parade. कितनी कमांड्स दी जाती है? 36 कमांड दी जाती है एक पूरी परेड के दौरान, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट से, इन अ परेड, लो भाई उठ गए, फटाफट से देखते हैं भाई। In a parade four platoons march behind the leader, ठीक है, कितने होते हैं? फोर प्लेटून मार्च जो होते हैं वो लीडर के पीछे चलते हैं। Waheeda Prism was very fond of riding motorcycle, motorcycle चलाने की बहुत शौकीन थी ये, ठीक है। अब प्रिज्म, प्रिज्म का मतलब क्या है ये पूछा गया था एक बार आपके क्वेश्चन, उसमें क्वेश्चन में आपके प्रीवियस ईयर में। प्रिज्म क्या होता है? Kind of glass that reflect seven colours. Prism किसको कहते हैं? एक ग्लास, एक शीशा जो कि सेवन कलर्स को रिफ्लेक्ट करता है, उसको प्रिज्म कहा जाता है, ठीक है। Waheeda's big dream was to be become an army officer. Waheeda क्या है आपकी? आर्मी ऑफिसर बनना चाहती थी, ये उसका बहुत बड़ा सपना था, ठीक है। चुस्की के विलेज के बारे में बात की जा रही है। स्किप्टोपुल विलेज जो है आपका कहाँ पर है? लद्दाख में है आपका, ठीक है। स्किप्टोपुल विलेज कहाँ पर है आपका? लद्दाख में आपका। स्टिक क्या है? स्टिक स्किट्टो जो भी है मतलब, ठीक है। Ladakh is in state of Jammu and Kashmir और इट इज़ माउंटेनस रीजन। अभी हमने लद्दाख के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी, ठीक है। ये आपका माउंटेनस है, बहुत ज़्यादा पहाड़ों वाला एरिया है, ठीक है। Ladakh is also known as the broken moon lander, the last Shangri-La या फिर लिटिल तिब्बत, ये तीनों चीज़ें इसको कहा जाता है। लद्दाख को छोटा तिब्बत भी कहा जाता है, ये आपका आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। ब्रोकन मून लैंडर भी कहा जाता है। The language of Ladakh is called Bhoti. Language क्या है लद्दाख की? भोती भाषा बोली जाती है लद्दाख में, ठीक है। इन दिस लैंग्वेज अम्मा को कहा जाता है, आ, अम्मा ले कहा जाता है मदर को, आबा ले कहा जाता है आपका फादर को, और मेमेले कहा जाता है ग्रैंड फादर को, दादा को कहते हैं मेमेले भोती लैंग्वेज में, ठीक है। अम्मा ले कहा जाता है मदर को, आबा ले कहा जाता है फादर को, ठीक है जी। तो ये हमारी आज Ncert जो है फोर्थ, फिफ्थ और थर्ड, थर्ड फोर्थ फिफ्थ की कंप्लीट Ncert हमने डिस्कस कर ली है। अब फटाफट से आ, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर लेना आप लोग। Thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.